Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए UttarakhandGktest पार्ट 57 है और इसमें भी आपको मिलेंगे उत्तराखंड सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है दोस्तों Ukpsc प्रारंभिक परीक्षा एंड Uksssc के समस्त एग्जाम्स के लिए। अभी देखिए आपका एग्जाम होना है आबकारी सिपाही का, प्रवर्तन सिपाही का, वन रक्षक का, तो उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये सीरीज है। इसलिए मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, देखिए चैनल पे तीन सीरीजें चलती हैं, उनको बिल्कुल मिस ना करें। UKGktest जो कि ये वाली है, इसके साथ साथ सामान्य अध्ययन टेस्ट सीरीज जो हमारी है जीके टेस्ट सीरीज, और तीसरी सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज, ठीक है, इनको आप फॉलो करें तो कम समय में आप बहुत अच्छी तैयारी कर पाएंगे इन तीनों सीरीज के माध्यम से। साथ ही उत्तराखंड की एडिशनल सीरीज हमेशा मैं बोलता हूँ स्किप ना करें, खासकर जो डिस्क्रिप्टिव सेशन चलते हैं हमारे, जैसे Uttarakhand GK one liner and साथ में जो कोर्सेज मैं आपके लिए समय समय पर लाते रहता हूँ, जैसे अभी चल रहा है ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखेंगे आज पार्ट 57 में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें अपना स्कोर। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है, भीमताल में स्थित विक्टोरिया बांध किस वर्ष तैयार हुआ था? तो देखिए कई पॉइंट आपको एक ही क्वेश्चन से मिल जाते हैं। एक तो आपको ये पता चल गया क्वेश्चन के माध्यम से कि विक्टोरिया जो बांध है वो भीमताल में स्थित है, और विक्टोरिया बांध देखिए इसका निर्माण पूरा हो गया था दोस्तों 1883 में, ठीक है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। 1883 में बनकर ये पूर्ण हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है देखिए, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, देखिए वरीयस एग्जाम में आपने देखा होगा, उत्तराखंड के पूर्व पेपरों को देखा जरा, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं हमेशा आपको एडवाइस देता हूँ और साथ ही देखिए आपको फॉलो भी करना चाहिए। देखिए जो नए एस्पिरेंट्स हैं उनको ये पता होना चाहिए कि पेपर का नेचर कैसा है आज की डेट में Uksssc का, तो इसलिए आप जो पूर्व में हुए पेपर हैं उनको ज़रूर देखिए। उसके लिए भी आपको चैनल पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। उत्तराखंड के पूर्व Solved papers आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें लास्ट ईयर के पेपर होंगे, अभी रिसेंटली जो पेपर हुआ उसका पूरा सॉल्यूशन होगा। उससे आपको ये मदद मिलेगी कि किस तरह के क्वेश्चन आयोग पूछ रहा है और किस तरह हमने प्रिपरेशन करनी चाहिए, ठीक है, और किन क्वेश्चनों पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए। इतनी समझ आपको है क्योंकि आप ग्रेजुएशन करने के बाद प्रतियोगी परीक्षाओं के क्षेत्र में हैं। तो विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की मैं बात करूं, इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1924 में, 1924 में, जो कि दिए गए विकल्पों में नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो गया ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। 1924 में इसकी स्थापना अल्मोड़ा में हुई थी दोस्तों, और इसकी स्थापना करने वाले व्यक्ति थे बोसी सेन, ठीक है, कौन थे? बोसी सेन, याद रखें, कई बार बनता है ये। अगला देखिए, 1991 में पद्मश्री से सम्मानित प्रोफेसर श्रीकृष्ण जोशी से संबंधित जनपद कौन सा है? तो देखिए प्रोफेसर श्रीकृष्ण जोशी जी ये अपने टाइम के वैज्ञानिक थे और इनको पद्मश्री मिला 1991 में। देखिए मैं हर क्वेश्चन को ऐसे बनाता हूँ आपके लिए, ऐसे डिजाइन करता हूँ कि आपको एक दो जो की पॉइंट होते हैं वो क्वेश्चन में ही मिल जाए। अगर किसी एग्जाम में आप पूछा जाएगा कि प्रोफेसर श्रीकृष्ण जोशी को पद्मश्री कब मिला था, तो 1991 आपको याद हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए जोशी जी एक वैज्ञानिक के तौर पे ज़्यादा जाने जाते थे और इनका जन्म हुआ था पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, पिथौरागढ़ जनपद। जल्दी इन पे देखिए उत्तराखंड की महान विभूतियों में सीरीज आएगी सभी के बारे में। अगला देखिए महात्मा गांधी शताब्दी नेत्र विज्ञान केंद्र राज्य में कहाँ स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए महात्मा गांधी शताब्दी नेत्र विज्ञान केंद्र जो है दोस्तों, इसकी लोकेशन देहरादून में है, ठीक है। ऑप्शन ही सही आंसर है देहरादून। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पांडव काल में निर्मित दुर्योधन मंदिर राज्य के किस जनपद में स्थित है? ठीक है, तो देखिए दुर्योधन मंदिर तो आपको पता ही है दुर्योधन, ठीक है। और देखिए इस मंदिर के बारे में बोला जाता है कि पांडव जिस समय पे पांडव थे उसी समय इस मंदिर का निर्माण हुआ था, ठीक है। और इस मंदिर की लोकेशन मिलती है बाड़ाहाट में, ठीक है। तो बाड़ाहाट यानी कि उत्तरकाशी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, उत्तरकाशी में है दुर्योधन मंदिर। नेक्स्ट देखिए उत्तराखंड में पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? ठीक है, तो पुलिस प्रशिक्षण अकादमी राज्य की, ठीक है। देखिए दोस्तों आप लोगों को पता होना चाहिए पुलिसों की जो ट्रेनिंग होती है, प्रशिक्षण होता है खासकर ऑफिसर्स की, ठीक है, यहीं पे होती है ये। और इसकी लोकेशन है दोस्तों ऑप्शन बी नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल में, ठीक है, नरेंद्र नगर टिहरी गढ़वाल। ध्यान रखेंगे दोस्तों पुलिस प्रशिक्षण अकादमी। अभी देखिए काफ़ी लोग यहाँ पे ऐसे होंगे चैनल पे जो तैयारी फोकसली तैयारी कर रहे होंगे Ukpsc की, ठीक है, उत्तराखंड पीसीएस। उत्तराखंड पीसीएस करने के बाद आपको कौन-कौन सी पोस्टें मिलती हैं, जल्दी इसके लिए भी एक वीडियो दूंगा। देखिए जो टॉप रैंकर होते हैं दोस्तों उनको डिप्टी कलेक्टर की पोस्ट मिलती है, लाइक एसडीएम, ठीक है, और उससे भी अदर पोस्ट मिल सकते हैं लेकिन उसी लेवल की मिलेंगी। इसके बाद जो अगली पोस्ट आती है वो होती है डीएसपी की। डीएसपी यानी कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, ठीक है। तो डीएसपी वगैरह जो रैंकर हैं उनकी यहाँ पे ट्रेनिंग वगैरह होती है पुलिस प्रशिक्षण अकादमी में, ठीक है, जो कि नरेंद्र नगर में स्थित है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए टमटा सुधार सभा का गठन किसने किया था? ठीक है, तो आप बताइए टमटा सुधार सभा, इसका मैंने आपको बताया है और जिस व्यक्ति ने इनको इसको स्थापित किया था उनके बारे में उत्तराखंड की महान विभूतियों में मैंने टॉपिक भी दिया है, ठीक है। यहाँ पे मैंने वर्ष नहीं दिया है क्योंकि आप कमेंट करेंगे बताएंगे किस वर्ष उत्तराखंड में टमटा सुधार सभा का गठन हुआ था। और इसको स्थापित करने वाले व्यक्ति थे मुंशी हरिप्रसाद टमटा जी। इनका उपनाम भी बताया था मैंने आपको, ठीक है, इनका उपनाम भी बताया था, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ आप ज़रूर देखिएगा सीरीज उत्तराखंड के महान व्यक्तित्व, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है हरिप्रसाद टमटा जी से जुड़े हुए, जरूर देखिएगा। अगला देखिए पद्मश्री सम्मानित डॉक्टर अनिल प्रकाश ने हैस्को संस्था की स्थापना कब की थी? ठीक है, तो पद्मश्री से सम्मानित है देखिए दो, दो, दोस्तों अनिल प्रकाश जोशी, आप जानते होंगे इनका बहुत चर्चित नाम है अनिल प्रकाश जोशी, कौन सी फील्ड में?
पर्यावरण के क्षेत्र में। कई बार इनसे क्वेश्चन बने हैं, सीधे ये क्वेश्चन बना था पूर्व एग्जामों में कि प्रकाश अनिल प्रकाश जोशी का संबंध किस क्षेत्र से है, तो पर्यावरण से रिलेट करते हैं। पद्मश्री इनको मिला हुआ है दोस्तों। इन्होंने एक संस्था भी बनाई है हैस्को, ठीक है, और इसकी स्थापना हुई थी कब? ऑप्शन बी 1979 में, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। तो हैस्को है क्या, थोड़ा आपको पता होना चाहिए, H E S C O, ठीक है, हैस्को ये है इसका संक्षिप्त रूप दिया है यहाँ पे। तो अगर इसकी फुल फॉर्म की मैं बात करूँ तो ये है Himalayan environmental studies and conservation organisation, ठीक है, ध्यान रखेंगे, Himalayan environmental studies and conservation organisation, जो कि स्थापित हुआ 1979 में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ब्रिटिश शासनकाल में सरकारी खजाने के नियंत्रण हेतु डबल लॉक व्यवस्था शुरू करने वाला कमिश्नर कौन था? तो दो जो लोग देखिए यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं अभी ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, जो मैं एक नई सीरीज लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, डिस्क्रिप्टिव सीरीज है जिसमें आप बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टों को देख रहे हैं, महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, बिल्कुल स्किप नहीं कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छे व्यूज़ हैं, काफ़ी लोग इसको फॉलो कर रहे हैं और काफ़ी लोगों को इसका लाभ मिलेगा जब आने वाला एग्जाम होगा वहाँ पे, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने पहले ही चैप्टर में आपको बताया था कि ब्रिटिश शासनकाल में डबल लॉक व्यवस्था शुरू हुई थी, ठीक है, किसके टाइम पे? कमिश्नर विलियम ट्रेल के टाइम पे, वर्ष था 1824, 1824, ठीक है। अब ये डबल लॉक व्यवस्था थी क्या भाई? तो उस कोर्स को देखा जिन लोगों ने, उनको तो समझ में आ गया होगा। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो केवल UkGktest फॉलो करते हैं, तो उन लोगों को बता दूं डबल लॉक व्यवस्था उसमें ये थी दोस्तों कि जो सरकारी खजाना होता था उसके नियंत्रण के लिए की गई थी ये व्यवस्था, डबल लॉक व्यवस्था। इसमें क्या होता था, एक चाबी रहती थी किसके पास? ट्रेजरर के पास, जो खजांची होता था, ठीक है, ट्रेजरर, और दूसरी चाबी रहती थी कलेक्टर के पास या कमिश्नर लेवल के आदमी के पास, ठीक है। तो दो चाबियां रहती थी उसमें सरकारी खजाने की। तो ये डबल लॉक व्यवस्था शुरू की थी विलियम ट्रेल ने 1824 में। तो ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल मिस ना कीजिएगा दोस्तों, मैं आपसे स्पेशली यहाँ पे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर आपको अपना परफॉर्मेंस दिखाना है एग्जाम में तो आपके पास अच्छे सोर्सेज भी होने चाहिए। और यहाँ पे देखिए इतने प्रयासरत हम आपके लिए हैं, तो आप लोगों के लाभ के लिए हैं यहाँ पे, ठीक है। अगला देखिए, राज्य का सर्वाधिक ऊंचाई वाला जलप्रपात कौन सा है? तो इसमें बड़ा डाउट रहता है एस्पिरेंट्स को, आज मैं इसको क्लियर कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो राज्य का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है बिरथी जलप्रपात, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है, बिरथी जलप्रपात। इसी को भेलछड़ा जलप्रपात भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। इसकी जो ऊंचाई दी गई है, जो वहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है, जो वहाँ पे आपने देखा होगा ना, कोई भी हमारे यहाँ पे जो महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल होते हैं या जो भी संरक्षित चीज़ें होती हैं, वहाँ पर एक गवर्नमेंट बोर्ड लगा होता है, तो उस बोर्ड के हिसाब से इसकी हाइट दी गई है 126 मीटर, ठीक है। और बात करूँ मैं वसुधारा जलप्रपात जो कि चमोली में है, इसकी ऊंचाई है 120 मीटर, ठीक है, या 121 भी बहुत जगह पे दिया हुआ है। तो इस हिसाब से देखा जाए राज्य का जो सबसे ऊंचा वाटरफॉल है वो बिरथी जलप्रपात है, जो कि मुंसियारी पिथौरागढ़ मार्ग में स्थित है और पिथौरागढ़ जनपद में स्पेशली, ठीक है। और इसके बाद देखिए कैम्पटी जलप्रपात आपको पता ही है, उतना हाइट नहीं है इसकी, कैम्पटी जलप्रपात नॉर्मल एक वाटरफॉल है। और साथ ही कार्बेट जो जलप्रपात है ये भी जब हम हल्द्वानी से जब रामनगर की ओर प्रस्थान करते हैं तो बीच में पड़ता है ये, ठीक है, जिम कार्बेट पार्क से पहले, तो ये भी नॉर्मल हाइट का ही है। तो सबसे ऊंचा बिरथी जलप्रपात है जिसका अन्य नाम भेलछड़ा जलप्रपात भी है, ध्यान रखेंगे। गढ़वाल का एक छत्र सम्राट किस पंवार शासक को कहा जाता है? तो कौन सा पंवार शासक है दोस्तों जिसको गढ़वाल का एक छत्र सम्राट कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी, नो डाउट, ठीक है, अजय पाल। क्यों कहा जाता है अजय पाल को? क्योंकि अजय पाल ने ही गढ़वाल का एकीकरण किया था, ठीक है। देखिए बहुत से इतिहासकार अजय पाल को गढ़वाल का बिस्मार्क भी कहते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? गढ़वाल का बिस्मार्क, ये भी याद रखें आप, ठीक है। इसके साथ साथ बहुत से इसके उपनाम थे जो कि मैंने दिया है Unacademy लर्निंग ऐप पर पंवार वंश का इतिहास वाले कोर्स में, आप ज़रूर देखिएगा वहाँ पे। अजय पाल ने देखिए 1515 में गढ़वाल के जितने भी गढ़ थे उनका एकीकरण किया था, ठीक है। और अजय पाल ही वो पहला शासक हुआ जिसने राजधानी स्थानांतरित की, क्योंकि पंवार शासकों की जो प्रारंभिक राजधानी थी दोस्तों वो चांदपुर गढ़ी थी। इसके बाद राजधानी को देवलगढ़ ले गया था अजय पाल, फिर फाइनली कहाँ पे ले गया? श्रीनगर ले गया वो, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे अजय पाल बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ से फैक्ट निकल के आते हैं और आप एक बार कोर्स देखेंगे तो अच्छे से समझ में आएगा। बुलाक नामक आभूषण कहाँ पर पहना जाता है? तो देखिए उत्तराखंड की आपको पता है लोग जो हमारा कल्चर है ये कल्चर अपने आप में यूनिक है दोस्तों। मैं भाषा के आधार पे बोलूँ, पहनावे के आधार पे बोलूँ, यहाँ पे आभूषणों के आधार पे बोलूँ, खान पान के आधार पे देखूँ, बहुत मिक्स आपको कल्चर देखने को मिलेगा। ऐसे ही बहुत से आभूषण होते हैं उत्तराखंड की महिलाओं के, तो इनमें से एक आभूषण है बुलाक, ठीक है। और ये जो बुलाक नामक आभूषण है दोस्तों ये नाक में पहना जाता है, नोज का है ये, ठीक है, नाक में धारण किया जाता है इसको, ठीक है। तो बुलाक नामक आभूषण कैसा होता है थोड़ा मैं इमेज के माध्यम से आपको दिखाना चाहता हूँ, हालांकि मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी है नहीं। इसको नोज मान लेते हैं दोस्तों, ठीक है, ये किसी की नोज है, ठीक है, तो ये किसी की नोज है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, उतनी अच्छी नहीं है। तो नोज में देखिए बुलाक आभूषण ऐसा होता है, ये बीच नाक का जो हिस्सा होता है दोस्तों ये वाला, इस नाक के हिस्से में ऐसे पहना जाता है ये गोल, ठीक है, ये कहलाता है बुलाक, ये गोल नाक के बीच हिस्से में, ठीक है, तो इस हिस्से में पहना जाता है बुलाक गोल, तो नाक का आभूषण है। अब शायद आप नहीं भूलेंगे एग्जाम में भी, मेरी ड्राइंग तो आपको याद आएगी। अगला देखिए राज्य के किस मंदिर को केदारजीव कहा जाता है, ठीक है, तो देखिए राज्य का एक मंदिर है जिसकी तुलना केदारनाथ से की जाती है, केदारनाथ के समतुल्य रखा जाता है इसको और स्थानीय लोग इसको केदारजीव कहते हैं, ठीक है, केदारजीव। तो ये मंदिर है दोस्तों ऑप्शन ए थलकेदार मंदिर, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। और थलकेदार मंदिर की लोकेशन है पिथौरागढ़ जनपद में, ठीक है।
अगला देखिए, गैरसैंण को चंद्रनगर नाम किस वर्ष दिया गया था? ठीक है, तो गैरसैंण देखिए बहुत ही फेमस प्लेस है दोस्तों चमोली का, ठीक है। गैरसैंण, कई बार आप सोचते होंगे ऐसा नाम क्या है, गैर का मतलब गहरा, सैण का मतलब समतल, ठीक है। बहुत ही अच्छे समतल में गहरे में बसा हुआ प्लेस था ये, इसलिए इसका नाम गैरसैंण पड़ गया। और इसको चंद्रनगर नाम दिया था बाद में उत्तराखंड क्रांति दल ने, ठीक है। और ये वर्ष था उन्नीस सौ बयानवे, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है दोस्तों नाइनटीन नाइन्टी टू, ठीक है। तो चंद्र सिंह गढ़वाली जी को श्रद्धांजलि देने हेतु गैरसैंण का नाम यूकेडी ने चंद्रनगर किया था उन्नीस सौ बयानबे में। और गैरसैंण आपको पता ही है, कई बार प्रपोजल है, वहाँ पे दूसरा हमारा विधानसभा भवन भी है और स्थायी राजधानी के रूप में आज भी कहीं ना कहीं संघर्ष कर रहा है गैरसैंण। और गैरसैंण में एक महत्वपूर्ण म्यूजियम भी है जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, जो हमारा ढोल होता है, ढोल संबंधी म्यूजियम भी वहीं पे है। गोरखा शासन काल में छखाता गढ़ी किसे कहा जाता था? ठीक है, तो जब यहाँ पे गोरखा शासन था, एक प्लेस का नाम था छखाता गढ़ी, छखाता गढ़ी, तो कौन सा प्लेस था ये? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो एक तो आपको देखिए डाउट होगा इसका, सबसे पहले षष्ठी खात की यहाँ पे बात करते हैं। मैंने बहुत सी वीडियोज में आपको बताया नैनीताल का जो पुराना नाम था दोस्तों वो था षष्ठी खात, ठीक है, षष्ठी खात या छखाता परगना था नैनीताल का प्राचीन नाम, ठीक है, जिसका मतलब था कि नैनीताल में साठ से अधिक झीलें थी उस समय छोटी बड़ी, इसलिए नैनीताल को षष्ठी खात या छकाता कहा जाता है। अब यहाँ पर छकाता गढ़ी बोला जाता है, बोला जा रहा है, ठीक है, क्वेश्चन में। तो गोरखा शासनकाल में छकाता गढ़ी बोला जाता था भीमताल को, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा ध्यान रखना आपने, छकाता गढ़ी जो प्लेस था वो भीमताल का नाम था। नेक्स्ट देखिए, गढ़वाल में सरोला सभा की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, बहुत ही देखिए कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन से संबंधित जो टॉपिक्स हैं, सरोला सभा गढ़वाल में क्षत्रिय सभा, ठीक है, गढ़वाल सभा, गढ़वाल हितकारिणी सभा, गढ़वाल यूनियन, ये सभी मैं टॉपिक दे चुका हूँ। आप उत्तराखंड के इतिहास वाली प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे गढ़वाल में जो जन जागरण हुआ था उनसे संबंधित सभी वीडियोज़ हैं आपके। कुली बेगार क्या था, कुली बरदाइश क्या था, कुली उतार क्या था, कुली एजेंसी क्या थी, ठीक है, बहुत सी अच्छी चीज़ें वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। तो सरोला सभा का भी मैंने पूरा डिस्क्रिप्टिव वीडियो दिया था, जहाँ पे बताया था मैंने आपको गढ़वाल में जो ये सरोला सभा थी ये किसकी सभा थी, ब्राह्मणों की सभा थी, ठीक है, ब्राह्मण वर्ग के लोगों की ही सभा ही थी और इसका काफ़ी विरोध किया था उसमें क्षत्रिय समाज ने, क्योंकि ये केवल अपने हितों के लिए बनाई गई थी ब्राह्मणों के द्वारा 1904 में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और इसके स्थापना में जो मुख्य श्रेय जाता है वो किसको जाता है, टीजी को जाता है, टीजी यानी कि तारादत्त गैरोला जी, ठीक है। हिमालय नक्षत्र वेधशाला देवप्रयाग की स्थापना कब हुई थी? तो हिमालय नक्षत्र वेधशाला ये देवप्रयाग में स्थित है, टिहरी गढ़वाल में, और इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों, राइट आंसर है ऑप्शन बी 1946, 1946 में।
अगला देखिए, गढ़वाल स्थित किस पर्वत को आंचरी या परियों का निवास स्थल माना जाता है? देखिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। और कई बार मीडिया चैनल भी अपने चैनलों पे इससे संबंधित जो उनकी रोचक एक सीरीज चलती है वहाँ पे बताते हैं। बहुत से चैनलों में मैंने स्वयं देखा था, एनालिसिस भी किया था उन लोगों ने कि ये घटना वास्तविक है या नहीं है, लेकिन जो परिणाम थे वो चौंकाने वाले थे, उन्हें वास्तविक रूप में कुछ अनुभव हुआ था वहाँ पे। इसलिए जो गढ़वाल का खैट पर्वत है दोस्तों, यहाँ पर आज भी परियों का निवास माना जाता है, ठीक है। जो फेरी होती हैं, बोला बोला जाता है कि आज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो अकेले जाना यहाँ पे कहीं ना कहीं डरावना है, ठीक है, खैट पर्वत पे जाना। और इसकी लोकेशन है टिहरी गढ़वाल में, खैट पर्वत की, ठीक है, टिहरी स्थित। अगला देखिए, निम्न में से कौन नौजवान भारत सभा के सदस्य रहे थे? तो राज्य के इनमें से कौन से व्यक्ति थे दोस्तों जो नौजवान भारत सभा के सदस्य भी रहे? And the right answer is option A, Indra Singh Garhwali. देखिए महान स्वतंत्रता सेनानी थे इंद्र सिंह गढ़वाली दोस्तों, ठीक है। इनके, इनसे संबंधित एक मैं कांड आपको बता चुका हूँ जो कांड हुआ था, ठीक है, ऊटी कांड से संबंधित है। और नौजवान भारत सभा जिसमें उसमें एक से एक क्रांतिकारी थे, भगत सिंह हो, चंद्रशेखर आज़ाद हो, जिसको बाद में नाम चेंज किया गया फिर, ठीक है, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, फिर बाद में और नाम चेंज हुआ था, तो उसके भी ये सदस्य थे इंद्र सिंह गढ़वाली, ध्यान रखेंगे। तो क्वेश्चन बन सकता है आगामी परीक्षाओं में कि राज्य के किस व्यक्ति का संबंध नौजवान भारत सभा से था, तो इंद्र सिंह गढ़वाली। लास्ट क्वेश्चन है टेस्ट सीरीज का, गोरखाओं ने सर्वप्रथम गढ़वाल पर आक्रमण कब किया था? तो किस वर्ष गोरखाओं ने गढ़वाल पे पहली बार आक्रमण किया? यहाँ पे पहली बार पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चनों को ध्यान से देखिएगा एग्जाम में। देखिए एक एक क्वेश्चन की महत्वता बहुत ज़्यादा होती है किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में, ठीक है। एक नंबर आपको दो वर्ष पीछे धकेल सकता है, एक नंबर आपको पहली बार में सिलेक्शन दिला सकता है। तो आराम से क्वेश्चनों को देखा कीजिए, अच्छे से समझिए। तो गोरखों ने सबसे पहली बार गढ़वाल पर आक्रमण किया था दोस्तों 1791 में, ठीक है। थोड़ा स्टोरी को देख लीजिए, उसके बाद वीडियो बंद कर देना। तो सत्रह सौ इक्यानवे सबसे पहले देखिए आपको पता है गोरखाओं ने अटैक किया था 1790 में कुमाऊं पर, तो कुमाऊं को अपने अधिकार में ले लिया था, ठीक है। जैसे ही कुमाऊं को अपने अधिकार में लिया 1790 में गोरखाओं ने, गढ़वाल के पंवार शासकों को लग गया भैया अब अगला नंबर हमारा है, इसलिए उन्होंने क्या किया, सिक्योरिटी को टाइट कर दिया। सत्रह सौ इक्यानवे में गोरखाओं ने पहला हमला बोला लंगूरगढ़ पे, लेकिन पंवार सेना ने लंगूरगढ़ से आगे नहीं बढ़ने दिया गोरखाओं को, ठीक है। तो लंगूरगढ़ पे युद्ध पे संधि हो जाती है सत्रह सौ बयानवे में। क्यों होती है, इसका तात्कालिक कारण ये था, वहाँ नेपाल पे चाइना का अटैक हो जाता है, तो नेपाल राज्य से संदेश आता है गोरखाओं के लिए कि जितनी भी सेना है बैकअप में भेजो आप नेपाल को, आपका जो देश है वो खतरे में है। तो नेपाल पे चीन के युद्ध की वजह से यहाँ पर जो आक्रमण था गोरखाओं का पंवार साम्राज्य पे पहला या गढ़वाल पे, वो असफल हो जाता है। और सत्रह सौ बयानबे में होती है लंगूरगढ़ की संधि, बहुत महत्वपूर्ण वर्ष है, याद रखेंगे। क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि गोरखाओं और पंवार शासकों के मध्य लंगूरगढ़ की संधि किस वर्ष हुई थी, तो ये वर्ष था 1792, ठीक है दोस्तों।
I hope देखिए ये क्वेश्चन जितने मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, आप अच्छे से इनको रीड करते होंगे। देखिए यहाँ पे मेरा चैनल बनाने का जो उद्देश्य है या मैं वीडियो बना के आपके लिए प्रेजेंट करता हूँ, I want only your selection, कि आप जल्दी से जल्दी बिना मार्ग भटके हुए सफल हो जाएं, क्योंकि ज़िंदगी में हमने बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं। जैसे अपना वक्त हमारा अनुभव लेने में ही उपयोग हो गया। हम मैं नहीं चाहता कि जो नए लोग हैं ऐसे ही अपने वक्त को बर्बाद करें, वो लोग जल्दी से जल्दी सफलता की ओर बढ़ें। इसी आशा को लेकर ये चैनल क्रिएट किया था और आज ये सफ़र बहुत बड़ा बन चुका है और मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे क्वालिटी कंटेंट आपके लिए लाऊं ताकि आप लोग जल्दी सफल हो पाएँ। ठीक है, तो यही उद्देश्य है। और आप लोग, मेरे को पता है कि जल्दी से जल्दी जितने भी एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें बहुत से लोग सफलता प्राप्त करेंगे इस चैनल से। फॉरेस्ट गार्ड एग्ज़ाम में मेरे को बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस इस पर यहाँ से सेलेक्ट होने वाला है। तो दोस्तों मेरे विश्वास की गरिमा को बनाए रखें और अपने आत्मविश्वास को इतना ज़्यादा बनाएं कि इस बार जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होगा वो केवल आपके लिए ही है। सिलेक्शन बोर्ड में आपका नाम दर्शनीय है। तो मिलता हूँ जल्दी, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय उत्तराखंड।